कठोर हृदय समझी जाने वाली दुलारी टुन्नू की मृत्यु पर क्यों विचलित हो उठी, यह प्रश्न आज हम इसका जवाब देखते हैं कि दुलारी को कठोर हृदय तथा कर्कशा गौनहारी समझा जाता है। वह टुन्नू द्वारा होली के अवसर पर साड़ी लाने पर उसे डांटती है और साड़ी उठाकर फेंक देती है, परंतु जब उसे टुन्नू की मृत्यु का समाचार मिलता है तो उसकी आंखों से आंसुओं की धारा बह निकलती है। वह व्याकुल हो जाती है और टुन्नू की लाई हुई खद्दर की धोती निकालकर पहन लेती है और वहाँ जाना चाहती है जहाँ टुन्नू को मारा गया था। वह मन ही मन टुन्नू के प्रति कोमल भावनाएं रखती हैं। उसका टुन्नू से शारीरिक नहीं बल्कि आत्मिक संबंध है। इन्हीं आत्मिक भावनाओं के वशीभूत होकर वह टुन्नू की मृत्यु का समाचार सुनकर विचलित हो उठी थी।